हरियाणा में पंचायत चुनाव को लेकर बहुत बड़ी खुशखबरी मिल सकती है 20 अगस्त को। जी हाँ, एक अहम सुनवाई होनी है हाईकोर्ट में और इसके चलते हरियाणा में पंचायत चुनाव 20 अगस्त को घोषित किए जा सकते हैं और ये बिल्कुल नई अपडेट है और ऐसी ही अपडेट्स के लिए हम इसको पूरा बताएँगे जानकारी को कि क्या आपकी पूरी जानकारी क्या है पंचायत चुनाव के बारे में, क्या नई अपडेट है। तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, video को दूसरों के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। हरियाणा प्रदेश में कोरोना की धीमी होती रफ्तार के बीच स्थानीय निकाय और पंचायत चुनाव जल्द होने की संभावना बढ़ती दिख रही है। चुनाव में जुटी जो सरकार है उसकी तैयारियों की कई खबरें सामने आ रही है। अब 20 अगस्त के दिन हाईकोर्ट में आगामी चुनाव को लेकर अहम फैसला आ सकता है और जो याचिकाएँ लगी हुई हैं उनका फैसला 20 अगस्त को आना है। हरियाणा में इसी साल फरवरी में होने वाले पंचायत और स्थानीय निकाय चुनाव को कोरोना महामारी के कारण अभी तक संपन्न नहीं करवाया गया है। चुनाव को आयोजित करवाने के में हो रही देरी को लेकर हाईकोर्ट में कई याचिकाएँ दाखिल की गई हैं। इन याचिकाओं पर 20 अगस्त के दिन हाईकोर्ट में सुनवाई होने जा रही है। फैसला अनुकूल रहा तो प्रदेश सरकार इसी पखवाड़े राज्य चुनाव आयोग को नई वार्डबंदी की सूची सौंपते हुए चुनाव करवाने की सिफारिश कर सकती है। जी हाँ, इसी पखवाड़े में चुनाव अभी घोषित हो सकते हैं। चुनाव आयोग ईवीएम जुटाने में लगा। राज्य चुनाव आयोग पंचायत और स्थानीय निकाय चुनाव को संपन्न करवाने की तैयारी कर रहा है और राज्य चुनाव आयोग चुनाव के लिए उपयुक्त ईवीएम मशीनों की व्यवस्था करने में जुट चुका है। राज्य चुनाव आयुक्त धनपत सिंह ने बीती 4 अगस्त को ईवीएम के लिए मुख्य चुनाव आयुक्त सुशील चंद्रा के साथ बैठक भी की थी, जिसमें उन्होंने चुनाव के लिए जरूरी पर्याप्त ईवीएम उपलब्ध करवाने का भरोसा दिलवाया है। आयोग की योजना हर सा, हर साल 10 से बारह हजार ईवीएम खरीदने की है और चुनाव में पचहत्तर हजार ईवीएम की जरूरत पड़ेगी। पंचायत और स्थानीय निकाय के चुनाव के लिए करीब पचहत्तर हजार ईवीएम इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन की जरूरत होगी। गुजरात ने हरियाणा चुनाव विभाग को करीब बीस हजार ईवीएम देने की हामी भर ली है, जबकि पंद्रह हजार ईवीएम केंद्रीय चुनाव आयोग और पाँच हजार ईवीएम लखनऊ से मिलेंगी। करीब तिरपन सौ ईवीएम चुनाव आयोग के पास अपनी है। इसके अलावा जो ईवीएम के लिए दूसरे राज्यों से भी संपर्क किया जा रहा है और जो हमारी ईवीएम थी हरियाणा की वो बिहार में दी जा चुकी हैं। चुनाव आयोग को सरकार के चिट्ठी का इंतजार।
चुनाव आयोग को इंतज़ार है सरकार की चिट्ठी का। जैसे ही चिट्ठी आ जाती है तो इलेक्शन की घोषणा हो जाएगी। पंचायत और स्थानीय निकाय चुनाव को लेकर प्रदेश में मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर पहले ही कह चुके हैं कि हाईकोर्ट के फैसले के बाद प्रदेश सरकार इसी महीने राज्य चुनाव आयोग को चुनाव करवाने की चिट्ठी लिखेगी। वहीं राज्य चुनाव आयुक्त धनपत सिंह कहते हैं कि जैसे ही प्रदेश सरकार लिखित में अनुरोध करेगी, चुनाव प्रक्रिया शुरू कर दी जाएगी। कुछ दिन पहले चुनाव आयोग की तरफ़ से सूचना जारी की गई थी कि विधानसभा चुनाव की मतदाता सूची के अनुसार ही अब की बार जो है पंचायत चुनाव की जो मतदाता सूची है वो तैयार की जाएगी। और जानकारी के लिए यह भी आपको हम बता दें कि हरियाणा में 22 जिला परिषदों 142 ब्लॉक समितियों 6205 पंचायतों और पंच सरपंचों के लिए चुनाव होने हैं, जिसमें जिला परिषदों के 416 सदस्य, ब्लॉक समितियों के 3002 सदस्य और सरपंच के लिए 6205 पंचों, पंचायतों के लिए होने हैं। जानकारी के हिसाब से जिला परिषद, ब्लॉक समिति व सरपंची चुनाव इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन से करवाए जाएँगे, जबकि बासठ हज़ार चार सौ छियासठ पंचों के लिए मतदान बैलेट पेपर के ज़रिए करवाए जाएँगे। और ये थी एक बहुत बड़ी अपडेट हरियाणा पंचायत चुनाव को लेकर। 20 अगस्त को आ सकता है एक बहुत बड़ा फैसला। तो सभी अपनी तैयारी कर लीजिए, खुश हो जाइए और अपने जो भी आप लोगों ने अपना तैयारियों को धीमा कर दिया था उसको फिर से तेज़ कर दिया। अभी 20 अगस्त को ही डिक्लेयर हो सकते हैं, क्योंकि हमारे मुख्यमंत्री जी ने भी कहा था कि 20 अगस्त को जैसे ही फैसला आता है हम चुनाव डिक्लेयर कर देंगे। तो ऐसी ही नई अपडेट्स के लिए आपसे एक बार फिर से रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो 20 अगस्त का हम करते हैं अब इंतज़ार, और 20 अगस्त को जैसे ही कोई खबर आती है या उससे पहले कोई खबर आती है तो हम आपको सबसे पहले बताएँगे। तो इसके लिए आपको video को सब्सक्राइब तो करना पड़ेगा और इसके लिए आपको नीचे का लाल बटन दबाना पड़ेगा ताकि हर नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुँचे। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।